आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमसे क्या पूछ रहा है कि जब एक viral DNA इनकॉर्पोरेट होता है host DNA के अंदर तो हम इसको क्या बोलते हैं? तो आपको पता है कि जब जो टेम्परेट फाजेस होते हैं, टेम्परेट फाजेस, तो ये जब एंटर करते हैं बैक्टीरिया के अंदर, मैं इनको एंटर करा रही हूँ बैक्टीरिया के अंदर, तो ये कोई भी बैक्टीरिया को लाइसिस नहीं करेंगे, मतलब इनके एंटर होने की वजह से बैक्टीरिया जो है वो टूटेगा नहीं, बर्स्ट नहीं करेगा, ठीक है। अब फाज का जो जीनोम है, ये करने के बाद क्या हुआ कि जो इस फाज का जीनोम था, जो डीएनए था, वो क्या करेगा, वो इनकॉर्पोरेट हो जाएगा कहाँ पर, बैक्टीरिया के जीनोम के अंदर, ठीक है, इनकॉर्पोरेट हो जाएगा और फिर क्या करेगा, रेप्लिकेट करेगा। यहाँ पे आने के बाद ये क्या करेगा, रेप्लिकेट कर रहा है बैक्टीरिया के जीनोम के अंदर उसके साथ, ठीक है। अब जो फाज का न्यूक्लिक एसिड है वो क्या करेगा, अब मैं आती हूँ फाज के न्यूक्लिक एसिड पर। तो जो इसका न्यूक्लिक एसिड है ये क्या करेगा, ये इनकॉर्पोरेट होगा होस्ट के जीनोम पर। जब फास्ट का न्यूक्लिक एसिड जो है वो इनकॉर्पोरेट होता है होस्ट के जीनोम के अंदर, तब मैं उसको क्या कहती हूँ, ये कहलाता है हमारा प्रोफाज, ठीक है। और जब मैं कहती हूँ कि ये जो प्रोफाज है, ज़्यादातर क्या होता है, ज़्यादातर जो प्रोफाज जीन होते हैं वो रिप्रेस्ड होते हैं सिर्फ दो रिप्रेसर प्रोटीन से। इसके जो जीन होंगे ये रिप्रेस होंगे बेसिकली दो रिप्रेसर जीन से, ठीक है। तो ये तो थी एक्स्ट्रा नॉलेज। basic बात हमें बस यही पता करना था कि जब हम न्यूक्लिक एसिड यानी कि डीएनए कह सकते हैं, उसको जब हम होस्ट के जीनोम के अंदर डालते हैं तब हम क्या बोलते हैं, उसको प्रोफाज बोलते हैं। तो आंसर तो हमें पता है कि ऑप्शन थर्ड है, बट जब मैं बात करती हूँ ऑप्शन वन की, विच इज फाइकोफाज, तो क्या होता है फाइकोफाज? बेसिकली हमने सुना है फाइकोलॉजी। फाइकोलॉजी क्या होता है, ये ब्रांच होती है बॉटनी की जिसके अंदर हम किससे डील करते हैं, एल्गी से, ठीक है। Phyco mean something related to algae. अब इसको हम अल्गोलॉजी भी बोलते हैं। अब वो वायरसेस जो कि सीवीड या फिर एल्गी को अटैक करते हैं उनको मैं कह देती हूँ फाइकोफाज। तो ये हमारा आंसर नहीं हो सकता है। देन अगर मैं बात करती हूँ साइनोफाज की, ठीक है, तो ये ऐसे वायरसेस होते हैं जो कि इन्फेक्ट करते हैं किसको? साइनो बैक्टीरिया को। आपको नाम से ही आइडिया लग गया होगा, समथिंग रिलेटेड टू साइनो बैक्टीरिया। तो ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा राइट आंसर ऑप्शन थर्ड होगा, प्रोफाज।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।